ये देखिए दोस्तों, कितने सुंदर फूल खिले हुए हैं। काफ़ी अच्छी इनकी ग्रोथ भी चल रही है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि घर पर आप फ्री में कोकोपीट किस तरह से बना सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। मैं आपसे कहना चाहूँगा, जब हम मार्केट से कोकोपीट ख़रीदने जाते हैं तो हमें महँगी मिलती है, तो हम घर पर ही कोकोपीट फ्री में आसानी से बना सकते हैं। इस वीडियो में हम आपको यही दिखाएंगे, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। कोकोपीट बनाने के लिए हमने नारियल के छिलके लिए हुए हैं, इन्हीं से हम कोकोपीट बनाकर तैयार करेंगे घर पर। बस इनमें थोड़ी हमें मेहनत तो करनी पड़ेगी, पर मार्केट से अच्छी कोकोपीट आप बना पाएंगे और वो भी आसानी से घर पर। ये बिल्कुल फ्री में बनेगी कोकोपीट। दोस्तों हमें करना ये है, इसमें से जो हार्ड है उन्हें हम बाहर निकाल देंगे, जो कि नॉर्मल है उनसे ही हम कोकोपीट बनाएंगे। तो हमने यहाँ पर कुछ नारियल के छिलके ले लिए हैं। इन्हें लेने के बाद में हम एक कैंची का प्रयोग कर रहे हैं, आप किसी टूल का भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें करना ये है कि बारीक बारीक हमें ये काटने ये छिलके, ताकि कोकोपीट बनकर तैयार हो। तो उससे पहले हम जो कि ये मोटे तने के हैं, इन्हें हम हल्के हाथ से इन्हें बारीक बारीक किए लेते हैं, ताकि कोकोपीट बनाते समय हमें कोई दिक्कत ना हो। तो ये काम आपको करना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसी तरह से। जब आप ऐसा कर लेंगे तो जो कोकोपीट बनकर तैयार होगी वो बहुत ही अच्छी होगी। तो ये देखिए दोस्तों, हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब दोस्तों हम इसमें से जल्दी से छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे इस तरह से। इस तरह से दोस्तों हमें कोकोपीट बनानी है और आप जितनी मर्जी चाहें घर पर कोकोपीट बना सकते हैं बिल्कुल फ्री में। नारियल के छिलके आपको आसानी से मिल जाएंगे। वैसे नारियल खाने के लिए भी ले आते हैं हम, तो उसमें से जो नारियल के छिलके बचते हैं उन्हें आप बेकार समझकर बिल्कुल कभी फेंके ना, ये बहुत काम की चीज़ है। तो ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह से कोकोपीट बनानी है हमें। तो चलिए जल्दी से हम इन्हें काटे लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, जल्दी से हम इसे जल्द काटे लेते हैं और हमें इसमें पानी भी डालना है ताकि पूरी तरह से ये कोकोपीट बनकर तैयार हो जाए। तो ये देखिए दोस्तों, कुछ इस तरह से हमने ये काट कर तैयार कर दिए हैं नारियल के छिलके। अब ये पूरी तरह से कट चुके हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, कटने के बाद में आपको कुछ इस तरह की ये नज़र आएँगे। अब दोस्तों इसमें से जो मोटे मोटे हैं उन्हें हम हल्के हाथ से फिर काट लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमें इस तरीके से ये काट लेने हैं। तो कुछ इस तरह की हमारी cocopeat बनकर तैयार हुई है। दोस्तों अभी ये पूरी तरह से नहीं बनी है क्योंकि अभी हमें इसमें पानी की आवश्यकता है, तो पानी भी हम डालेंगे। तो चलिए जल्दी से हम वो भी काम किए लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमें इस तरह से इसमें पानी डाल लेना है इसके चारों तरफ। पानी डालकर हमें अच्छे से इसे मिक्स करना है ताकि अच्छी तरीके से ये cocopeat बन जाए। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से हमें करना है। जब हम ऐसा कर लेंगे तो जो cocopeat बनकर तैयार होगी उससे हमारे पौधों पर बहुत ही ज़्यादा असर अच्छा पड़ेगा और पौधे पर जो अपडेट निकल के आएगा सामने वो बहुत बेहतरीन आएगा। तो इस तरह से आपको दोस्तों ये काम करना है। तो ये देखिए दोस्तों, अब हमने इसमें पानी डाल लिया है। पानी डालने के बाद में हम इसमें छोटे-छोटे चार गोले से बना देंगे। तो चलिए दोस्तों, जितने भी बनते हैं चार या पाँच, तो पहले हम बनाकर तैयार किए देते हैं। इन्हें बनाकर हम इसे करीबन दो घंटे की धूप में रख देंगे ताकि अच्छी तरीके से बिल्कुल ये सॉफ्ट बन जाए। तो ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पर चार गोले से बनाकर तैयार कर दिए हैं। ये पूरी तरह से cocopeat बन चुकी है। अब इसे हम अपने पौधों में आसानी से यूज कर सकते हैं। दोस्तों आप जितनी मर्जी चाहें घर पर फ्री में cocopeat बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये cocopeat बनाने की सबसे टॉप आसान विधि थी। उम्मीद है आपको ये अवश्य पसंद आई होगी। अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो हम आपसे अगली वीडियो में फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.